हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे। Board Exam 2023 की आप तैयारी कर ही रहे हैं। 18 मार्च को आपका Chemistry का एग्जाम है। चलिए सुपरफास्ट रिवीजन में आज हम Numerical Question कर रहे हैं बच्चों, और आप लोगों को इसके पहले जो भी वीडियोज मिले हैं प्लीज आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के पढ़ाई कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन क्या दे रखा है, पहला क्वेश्चन है Numerical Question का, और भी आगे करेंगे। एक प्रथम कोटि अभिक्रिया में 30% वियोजन होने में 40 मिनट समय लगता है, मतलब 100 में से 30 यदि अभिक्रिया खत्म हो गया तो 40 मिनट लग रहा है। तो टी हाफ की गणना करना है, आधा समय मतलब 50% यदि वियोजित हो गया तब कितना समय लगेगा। तो प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए क्या होता है बच्चों, यहाँ पे प्रथम कोटि, प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए, प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए बताओ जरा के बराबर कितना होता है, 2.303 upon T log A upon A minus X. A क्या है, 100% होता है और एक्स जो है समापन की बात कर रहा है बच्चों। तो टाइम कितना लगा, 40 मिनट। कितना लगा, 40 मिनट। ठीक है, यदि ए स्टार्टिंग में 100 है तो जो समाप्त होने वाला भाग है वो कितना बच्चों, कितना, 30%, 30% समाप्त हो गया है। तो यदि मैं आपसे कह दूं इसलिए के बराबर कितना हो जाएगा, 2.303 अपान 40 लॉग 100, और 100 में आप 30 घटाओगे तो 70, 0 से 0 काट दो आंसर इतना। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है, यहाँ तक क्लियर है। आगे चलते हैं, के बराबर 2.303 अपान 40 यानी लॉग। अब इसको भाग दोगे बच्चों तो यहाँ पे जो इसका मान आएगा सात एक कम सात और, अ, कितना बचेगा, 3 बचेगा, तो सात चौका अट्ठाईस, फिर 2 बचेगा, सात इक्कीस लगभग। अब यदि आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया तो डेफिनेट रूप से इसका मान दिया रहेगा लॉग 1.43, इसका मान दिया रहेगा 0.1554, ये मान दिया रहेगा। ठीक है, ये मान डेफिनेट दिया रहेगा, अंतः क्वेश्चन ही नहीं पूछा जाएगा, याद रखिएगा। यदि इस प्रकार से आता है तो ये मान आपको दिया ही रहेगा। तो फिलहाल यदि यहाँ पे वैल्यू पुट कर दूं 2.303 अपान 40, इसका मान हो जाएगा 0.1554। ठीक है, अब इसमें आप क्या करो भाई, कैलकुलेशन करो। कैलकुलेशन करोगे तो इसका पहले भाग दोगे, भाग देकर गुणा करोगे। तो इसका जब मैंने गुणा किया तो इसका आंसर आया लगभग 0.3578, 8 और आगे आता है और नीचे ये हो गया। अब इसका भाग दो, अब यहाँ पे मैं गुणा करके नहीं दिखाऊंगा इतना लंबा चौड़ा, इसका भाग देता हूं। तो थोड़ा यदि मैं आपसे कह दूं बच्चों कि 40 का भाग दूंगा यार तो इससे भाग जाएगा नहीं, है ना। दशमलव यदि हटाया जाए, दशमलव हटाया जाए तो जितना अंक हम दशमलव हटाएंगे उतना नीचे जीरो का गुणा करेंगे। जैसे मैं 3 अंक दशमलव हटाता हूँ, फॉर एग्जाम्पल 3 अंक हटाता हूँ तो दशमलव लग करके 3 5 7 यहाँ आ जाएगा, 8 8 बटा 40 और नीचे हो जाएगा एक बटा एक हज़ार।
क्योंकि भाग ही नहीं जा रहा था ना भाई, पैंतीस से भाग जाता नहीं। अब मैं भाग दूंगा तो ये ऊपर जाएगा दस घात माइनस तीन हो जाएगा, तीन है ना, दस घात माइनस तीन, चालीस का भाग दो, चालीस का भाग ऐसा दो कि भाई ये कट जाए, तो चालीस दहम चार सौ हो जाता है, सही है कि नहीं हो जाएगा। अब यदि नौ से कहे तो नौ से भी नहीं जाएगा क्योंकि तीन सौ साठ आएगा, इसलिए अट्ठे से जाएगा, किससे जाएगा, अट्ठे से, फिर नौ से जाएगा, फिर चार से, ऐसा कुछ करके आप कैलकुलेशन, मैं तो अलग से रफ्तार करता हूँ ना, आप लोग भी भाग देना, अब भाग देते नहीं बनेगा तो फिर दिक्कत है। अब मुझे भैया के का मान पता हो गया तो टी हाफ निकालना है। टी हाफ का फार्मूला जानते हो कितना होता है, zero point six nine three upon K, यानी zero point six nine three upon K, K का मान कितना है आठ दशमलव नौ चार गुणे दस घाते माइनस तीन, ऊपर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, थोड़ा कैलकुलेशन करो, ऊपर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तीन का गुणा होगा तो छः नौ तीन आगे आठ दशमलव नौ चार, आठ का भाग दो लगभग कितने से जाएगा, आठ सत्ते छप्पन, आठ अठाई चौसठ, क्योंकि ये नौ कहला जाएगा ना भाई, आठ दशमलव नौ है तो नौ कहलाएगा, तो नौ सत्ते तिरसठ, सात से जाएगा लगभग, किससे जाएगा, सात से। ऐसे में आपको तैयार कर लेना है। ये लो पहला क्वेश्चन हो गया। तो यदि आपके पास ये क्वेश्चन है तो ये जो मान है ये दिया रहेगा ऑलरेडी, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन देखिए कि दर्शाइए कि प्रथम कोटि अभिक्रिया में 99% अभिक्रिया पूर्ण होने में जो लगा समय है वो 90% अभिक्रिया पूर्ण होने में लगे समय के दुगना होता है। ये सिद्ध करना है। चलिए <clears throat> फटाफट करते हैं, पहले अपन 99 के लिए करेंगे, फिर अपन करेंगे 90% के लिए। ठीक, तो प्रथम कोटि हल करते हैं, डायरेक्ट करेंगे। प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए सूत्र आपको पता ही होगा, प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए, प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए। अब देखो भाई सुपर फास्ट कर रहे हैं तो ज़्यादा समय लेंगे नहीं। ठीक, क्या होता है के बराबर 2.303 अपान टी, के बराबर इतना होता है। यदि हम टी बराबर करेंगे तो के इधर और टी इधर पक्षांतर हो जाएगा। ये होता है log A upon A minus X. ठीक है, अब पहले क्या बोला, निन्यानवे परसेंट पूर्ण होने के लिए, निन्यानवे परसेंट पूर्ण होने के लिए, पूर्ण होने के लिए, ठीक है, निन्यानवे परसेंट के लिए बात कर रहे हैं। 2.303 जो टाइम हो जाएगा वो 0.99 हो जाएगा। निन्यानवे है ना, मतलब एक में 0.99% हो चुका है। तो इस स्थिति में लॉग हो जाएगा, ए का मान कितना है 100, और इधर 100 में हम निन्यानवे घटा देंगे तो कितना आएगा के बराबर 2.303 टी 0.99 समय है ना, और इधर आ जाएगा लाग एक, लाग एक हो जाएगा है ना, लाग एक कहाँ से हो गया यार, ये नीचे एक होगा, ऊपर 100, ऊपर 100, ठीक, ऊपर 100 ही रहेगा ना। इसको यदि कैलकुलेशन करोगे तो कितना आएगा 2.303 अपान टी 0.99, और ये लाग टेन का स्क्वायर तो दो सामने आ जाएगा, लॉग टेन का मान एक हो जाता है। Two point three zero three upon T zero point nine nine into two into two, ये हो गया। इसके बाद मैं आपसे कह दूं, इसको मैं समीकरण एक दे देता हूं। इसके बाद मैं कह दूं नाइन्टी परसेंट पूर्ण, नाइन्टी परसेंट पूर्ण होने में, होने में के बराबर कितना हो जाएगा टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री और इसका टी जीरो पॉइंट नाइन्टी कर देंगे ना, क्योंकि सौ में से नब्बे परसेंट पूर्ण हो गया। Log hundred upon hundred minus ninety तो टेन बचेगा, तो कितना हो जाएगा two point three zero three upon T zero point ninety into log ten. Log ten का मान कितना होता है, एक होता है, तो इसका वैल्यू जो निकल कर आएगा two point three zero three T zero point nine है ना, एक का हम वैल्यू रखेंगे नहीं, इतना हो गया। अब देखो इसको आप समीकरण दो दे दो, समीकरण एक और दो को थोड़ा सा आप देखो, ए भी के बराबर है, ए भी के बराबर है, यदि दोनों को देखोगे तो कितना आ जाएगा, ध्यान दो आप, थोड़ा सा ध्यान दे दो, यहाँ पर देख लो, यहाँ पर देख लो, दोनों में डिफरेंस क्या है, यहाँ पर के है, यहाँ पर के है, दोनों बराबर हो जाएंगे। तो यदि दोनों को कंपेयर करेंगे तो कितना आएगा, देखिएगा जरा ना, समीकरण एक और दो से, समीकरण एक हुआ दो से कितना है two point three zero three upon T zero point nine nine into two, इधर हो जाएगा two point three zero three upon T zero point nine T into one, इससे काट दो और इधर आ जाएगा ये, तो इसको इधर ले जाओ तो zero point nine nine into two into zero T zero point nine T, ये लो खत्म कहानी, यही तो आ गया ना भाई। देखो जरा, ये से कट गया, ये इधर जाएगा, ये इधर आएगा, तो आपका निन्यानवे परसेंट ये है और ये नब्बे परसेंट है। सिंपल है, जब निन्यानवे परसेंट है रहा तो भैया इससे दुगना समय लग रहा है, यही चीज़ तो सिद्ध करना था कि निन्यानवे परसेंट अपक्रिया पूर्ण होने में नाइन्टी परसेंट अपक्रिया पूर्ण होने से लगा समय दुगना होता है, मतलब निन्यानवे परसेंट में नब्बे परसेंट की अपेक्षा दुगना समय लगता है। अगला क्वेश्चन देखो बच्चों, अगला क्वेश्चन क्या है कि प्रथम कोटि अपक्रिया के लिए इस बार निन्यानवे दशमलव नौ परसेंट अपक्रिया पूर्ण होने में लगा समय उसके अर्धायुकाल का लगभग दस गुना होता है। अर्धायुकाल के लिए निकालेंगे और सीधा 99.9% के लिए, बड़ा खतरनाक है, बस आप लोग थोड़ा सा ध्यान दो, सिंपल तरीके से क्लियर हो जाएगा। देखो जरा हल करते हैं। पहले तो आप प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए ये बताओ, आ, प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए, प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए एक ही फार्मूला से करा रहा हूं तो हो सकता है आप लोगों को दिक्कत ना होगी। के बराबर कितना है two point three zero three upon कितना हो जाएगा T log A upon A minus X. अब आपसे फार्मूला नहीं बन रहा है तो आप सोचो कि हमसे कैलकुलेशन बन जाएगा तो इम्पॉसिबल है। अब देखो यहां पर प्रारंभिक सांद्रण जो है, प्रारंभिक सांद्रण, प्रारंभिक सांद्रण जो बच्चों ए है, कितना है प्रारंभिक सांद्रण ए है, ठीक है। अब कितना परसेंट हो गया, निन्यानवे दशमलव नौ परसेंट अभिक्रिया कंप्लीट हो गई, ठीक है। मतलब यदि मैं आपसे कह दूं कि x कितना खत्म हो गया, तो निन्यानवे दशमलव नौ परसेंट आपका अभिक्रिया कंप्लीट हो चुका है। तो यदि आपसे कह दिया जाए तो इसका मान आप कहोगे x जो है zero point nine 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 A, यदि ऐसा भी समझ में नहीं आता a बराबर यदि आप सौ मानो तो x बराबर कर दो आप नौ दशमलव निन्यानवे दशमलव नौ, ऐसा आप सब थोड़ा आसानी से समझ पाओगे ना, इसलिए ऐसा कर रहा हूं। तो k बराबर कितना हो जाएगा two point three zero three upon T log hundred upon hundred minus निन्यानवे दशमलव नौ, ऐसा ही आएगा ना। तो इसका आ जाएगा two point three zero three upon T log hundred upon zero point one, ऐसा कुछ करके आएगा। दशमलव हटाएंगे तो एक जीरो ऊपर चला जाएगा, तो कितना आएगा two point three zero three upon T log ten, एक जीरो और जाएगा तो क्यूब, और हमेशा जो घात होता है ना लॉग प्रॉपर्टी से घात सामने आ जाता है बच्चों, तो two point three zero three upon T into three और लॉग टेन, लॉग टेन का मान कितना होता है एक होता है, लॉग टेन का मान कितना होता है एक होता है। तो के बराबर तीन का तीन त्रिकाई नौ, तीन त्रिकाई नौ, तीन दूना छः और ये टी गुणे एक, यानी zero six point nine zero nine upon के। ये किसके लिए था, ये निन्यानवे दशमलव नौ परसेंट अभिक्रिया के लिए टी का मान। अब आपसे कहा जाए इसको समीकरण एक दे दो, अब आप निकालो टी हाफ, ये टी हाफ निकालो, टी हाफ, टी हाफ कितना होता है zero point six nine three upon के, यही तो होता है, यही तो होता है ना टी हाफ। तो ये समीकरण तो दे दो। अब बोला है यदि आपसे कहा जाए कि सिद्ध करना है कि अर्धायुकाल का दस गुना होता है, तो आप लोग एक काम करो, यहाँ पे टी था ना, टी था, चलो टी था, ये टी था, कोई दिक्कत नहीं है। तो यदि मैं आपसे कह दूं कि समीकरण एक और दो से निकालो, समीकरण एक व दो से, समीकरण एक और दो से, यहाँ पे आप ऐसा भी तो कर सकते थे ना, के बराबर zero point six nine three upon T half, ऐसा भी कर सकते थे, कर सकते थे कि नहीं, तो दोनों हो जाते बराबर के के। तब हम इसको कंपेयर करते six nine zero nine upon T बराबर zero point six nine three upon T half, ठीक है। इसको इधर ले आओ, इसको इधर ले जाओ, इसको इधर ले जाओ, टी हाफ, ठीक है, इसको इधर ले गया, बराबर zero point six nine three upon six point nine zero nine into T. यदि इसको काटोगे तो दस आएगा ऊपर, क्यों? क्योंकि दशमलव के बाद तीन अंक, यहाँ पर दशमलव के बाद तीन अंक है, लेकिन दशमलव के बाद भी एक अंक है, इसलिए दस ऊपर जाएगा। तो यही तो सिद्ध करना था, यही तो सिद्ध करना था, उल्टा सिद्ध तो नहीं हो गया, उल्टा सिद्ध हो गया। उल्टा सिद्ध ये हो गया कि द-, दस जो है आपका नीचे बचेगा, दस का यदि आप इधर कर दो, हाँ, तो एक बटा दस, यदि इसको आप उल्टा करोगे बच्चों तो टी बराबर आ जाएगा टेन इंटू टी हाफ, ऐसा यही सिद्ध करना था। आप भाग दे दो ना भाई, इसको भाग दोगे दशमलव हटेगा तो तीन से तीन कट जाए, कट जाएगा, सिंपल है वैसे भी कटेगा ना। इसको मैं अलग से कैलकुलेशन करके दिखा देता हूँ आपको, बड़ी परेशानी होगी कि सर कहाँ कहाँ से आ जाता है। Zero point six nine three था और नीचे six point nine zero nine, दशमलव से दशमलव हटाओ तो six nine three six nine zero nine, ये ऊपर जाएगा तो तीन जीरो है ना, यही जाएगा ना तीन जीरो, और नीचे भी तीन जीरो, ये तीन जीरो से तीन जीरो कट गए। अब देखो भाई, अब यदि मैं आपसे कह दूं यहाँ दशमलव लगाना चाहता हूँ, दशमलव यहाँ लगाना चाहता हूँ, तो इसमें दस का भाग दूंगा तो ये बनकर हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्स नाइन जीरो दशमलव नाइन गुणे एक बटा दस। अब ये कट जाएगा, एक बटा दस बचेगा। ऐसा कैलकुलेशन करना सीखो। यहाँ पे कैलकुलेशन हो सकता है आप लोगों को दिक्कत कर सकता है, मैंने आपको बताया भाई कि इसको इससे काटोगे तो एक बटा दस बचेगा, ठीक है, ये चीज़ आपका तो ये कंप्लीट हो गया, ये आपका कंप्लीट हो गया। यही सिद्ध करना था ना कि भाई जो आपका टाइम टी लग रहा है निन्यानवे दशमलव नौ परसेंट लग रहा है, वो अर्ध आयुकाल का दस गुना होता है। तो ये प्रथम कोटि के अभिक्रिया संबंधित तीन क्वेश्चन करा दिए, और आप लोगों को क्वेश्चन चाहिए तो प्लीज़ बताइएगा। ये रिवीजन करा रहा हूँ और उम्मीद करता हूँ आप लोगों से बन भी रहा होगा, आप लोग कर भी लिए होंगे, नहीं कर रहे हैं भाई तो आपकी गलती है, हम ऑलरेडी आपको वीडियोस दे रहे हैं, अब आप लोग मेहनत नहीं करोगे बाद में कह दोगे सर एक क्वेश्चन नहीं आया तो सर में की बात हो जाएगी। बता रहा हूँ ना, दो चार क्वेश्चन पढ़ के जाओगे बोले सर ने तो जो पढ़ा एक भी नहीं आया। अरे भैया वो लोग मूर्ख होते हैं जो दो दिन के लिए हमारे चैनल में आते हैं। वो लोग जो हमेशा स्टार्टिंग से पढ़ते आ रहे हैं उनको बेहतर रूप से समझ में आ रहा होगा हमने कितना मेहनत किया है आप लोगों के लिए। उम्मीद करता हूँ आप लोग मेहनत कर रहे होंगे और आगे भी ऐसे मेहनत करते रहिएगा। प्लीज़ पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।